अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज का रेसिपी है chicken garlic. Garlic chicken बहुत ज़्यादा इजी, टेस्टी, yummy recipe है और बहुत ज़्यादा जल्दी बनने वाली रेसिपी है, कम इंग्रेडिएंट्स में। चलो स्टार्ट करेंगे। हमने बोनलेस चिकन लिया है, उसको अच्छे से वॉश कर लेंगे और सॉल्ट डाला है अकॉर्डिंग टू टेस्ट, नमक स्वाद अनुसार मैंने वन स्पून ऐड किया है। अब नेक्स्ट ऐड करेंगे ginger garlic paste, one spoon add किया है। और नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे red chilli powder, one spoon add करेंगे। नेक्स्ट हम ऐड करेंगे ब्लैक पेपर, काली मिर्च हाफ स्पून ऐड करेंगे। ये देखिए हाफ स्पून ऐड किया है। और नेक्स्ट हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे और हाफ लेमन जूस ऐड करेंगे। ये देखिए लेमन जूस हाफ ऐड करेंगे और टेन मिनट्स इसको रेस्ट के लिए रख देंगे मैरिनेट करके। आफ्टर टेन मिनट्स इसको हम एक पैन में ऑयल ऐड कर लेंगे। मैंने एट स्पून ऑयल लिया है, मैंने ज़रा ज़्यादा ऑयल डाल दिया है, आप लोग कम ऑयल यूज़ करिए। जो चिकन मैरिनेट करके रखे थे अब हम उसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप half an hour one hour marinate करके रख सकते हैं चिकन, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और ये हम चिकन फ्राई कर रहे हैं यहाँ पर, टेन मिनट्स फ्राई कर लेंगे और एक साइड में और एक पैन ले लेंगे। ये देखिए वन स्पून ऑयल ऐड किया है, बहुत कम ऑयल डालिए। और ये है गार्लिक, लहसुन को मैंने चॉप करके डाला है। ये गोल्डन फ्राई होते ही इसमें सॉस डाला है, टमाटो सॉस, और जल्दी उस पर ही सोया सॉस, और ये है red chilli powder one spoon डाला है, नमक डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ये है ब्लैक पेपर, काली मिर्च। गैस को लो फ्लेम पे रखना है और मैंने यहाँ पर हाफ ग्लास वाटर ऐड किया है ताकि कोई भी सॉसेस जले ना, मिर्ची भी नहीं जले, इसीलिए लो फ्लेम पे रखना है और सब सॉसेस जल्दी जल्दी ऐड करना है। और जो साइड में चिकन फ्राई करके रखे थे वो इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हाई फ्लेम पे कुक करेंगे। फ्लेम को हाई कर लीजिए और इसको अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि ये थोड़ा सा ड्राई हो जाए, थोड़ा सा पानी सूख जाए इसका। ये ज़्यादा ड्राई चिकन नहीं होता है। और ये स्टेज पे हम इस पे ऐड करेंगे कोरिएंडर लीव्स, कोतमीर, धनिया के पत्ते कट करके वॉश करके डाला है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है लुकिंग में भी और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ज़रूर आप लोग इस रेसिपी को ट्राई करिए और आप लोग को ये रेसिपी पसंद आए तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी।
और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे चैनल पे डेली व्लॉग चलता है, फैमिली व्लॉग। सो सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल को। और आप लोग ये रेसिपी को एंजॉय करिए। देखिए ये रेडी है, रेडी टू सर्व। आप लोग को पसंद है तो ज़रूर एक छोटा सा लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, फ्रेंड्स में, रिलेटिव्स में शेयर करिए डिश को, रेसिपी को। फिर हम अगले व्लॉग में और रेसिपी में मिलेंगे। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।